क्या आप भी किसी रोग से, कर्ज से, धन संबंधी या फिर किसी ग्रह दोष से परेशान हैं? तो इस मकर संक्रांति को ऐसे ही ना जाने दें। इस बार की जो मकर संक्रांति वो 15 जनवरी को और साथ में सोमवार को है, तो ये संयोग बहुत ही सालों बाद बन रहा है, तो उसका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। उस दिन मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे महा उपाय बताऊंगी जिसको आप अपनाएंगे तो आपको बहुत ही लाभ मिलने वाला है। जिस भी कारण से आप परेशान हैं, वो कारण आपका दूर, वो परेशानी आपकी दूर नहीं हो रही, तो इस मकर संक्रांति, क्योंकि साल भर में एक ही बार ऐसा दिन आता है जिस दिन आप ये उपाय को कर सकते हैं, बाकी दिन आप नहीं कर सकते हैं, तो इस वीडियो को फुल वॉच जरूर कीजिएगा। तो hey everyone, welcome back to my channel. तो 15 जनवरी दिन सोमवार को मकर संक्रांति है। इस दिन स्नान, दान, सूर्य की पूजा का सबसे अधिक महत्व, विशेष महत्व होता है। मकर संक्रांति के दिन आपको दान जरूर करना चाहिए, आपको पूजा जरूर करनी चाहिए सूर्य देवता की, और उस दिन स्नान जरूर करना चाहिए किसी पवित्र नदी में। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा ये जान लेते हैं फटाफट कि उस दिन आपको क्या-क्या करना है। तो आपको उस दिन सूर्योदय से पहले उठना है, चाहे आप रोज़ देर से उठते हो, लेकिन उस दिन आपको उठना है और सूर्योदय से पहले बिना अपने नित्य कर्म करते बिना आवाज़ के आपको स्नान करना है। अगर आप नदी पे जाकर कर सकते हैं, नहीं तो फिर घर पर गंगा जल और तिल मिलाकर स्नान जरूर करें। उसके बाद स्वच्छ कपड़े पहने, मंदिर को अपने साफ करें, भगवान को भी नहला धुलाकर साफ वस्त्र पहनाएं। उसके बाद पूजा करें और पूजा के साथ आप सूर्य देवता को अर्घ जरूर दें, यानी जल जरूर दें। जल में आप ये सारी फूल, चंदन, अक्षत, कुमकुम, ये सारी चीज़ों को मिलाकर जरूर आप उस दिन परिक्रमा, ये सारी चीज़ें आप जरूर करें। उस दिन आप आदित्य हृदय स्रोत का भी पाठ कर सकते हैं। उसके बाद आप जितनी भी दान की चीज़ें हैं वो बैठकर वहाँ पर निकालें। कई जगह पर खिचड़ी मिलाने की जो प्रथा होती है तो आप उसको भी ज़रूर करें। खिचड़ी खिलाना, दान देना, मिलाना, ये सारी चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। तो उस दिन आप पूजा पाठ ज़रूर करें, सूर्य भगवान की उपासना ज़रूर करें। उसके बाद जितना हो सके अपनी क्षमता अनुसार जिस चीज़ों का भी दान कर सकते हैं तो आप दान ज़रूर करें। उसके दिन को आप अपने बहुत ही अच्छा व्यतीत करें। शाम को आप दीप दान करें। ये सारी चीज़ें आपको पूरे दिन करनी है। इसके साथ ही मकर संक्रांति के दिन आपको अब हम ऐसे महा उपाय बताने वाले हैं जो कि आप तिल से वो महा उपाय कर सकते हैं। तो मकर संक्रांति पर जो आपका ये जो एक उपाय तो ऐसा है जिससे आपकी जितनी भी आर्थिक परेशानियां हैं वो सारी दूर हो जाएंगी। तो आप इस मकर संक्रांति पर ये उपाय को जरूर अपनाएं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पितृदोष अगर आपकी कुंडली में है या आपके जीवन में है तो उसको दूर करने के लिए आप क्या करें। तो मकर संक्रांति के दिन काले तिल से किए गए उपाय व्यक्ति को पितृदोष से मुक्ति दिलाते हैं। इस दिन पवित्र नदी में स्नान कर बहते जल में काले तिल प्रवाहित कर दे। इस दौरान पितरों का स्मरण कर अवश्य करें। इसके साथ ही गरीबों को काले तिल का दान करें। इससे पितृदोष है वो दूर हो जाता है और आपको अपने पितरों की आशीर्वाद प्राप्त होती है। तो पितृदोष दूर करने के लिए मकर संक्रांति के दिन ये उपाय आप जरूर करें। इसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको या खुद दूसरे किसी अन्य सदस्य को किसी बुरी नज़र लगी है या आप उससे बचा चाहते हैं कि आप किसी आपके घर को परिवार में किसी सदस्य को बुरी नज़र ना लगे, तो उसकी रक्षा के लिए आप मकर संक्रांति के दिन नहाने के पानी में कुछ तिल मिलाकर, यानी पानी में तिल मिला लिए, उसके बाद उसी पानी से आप स्नान करें। इसके साथ ही साफ पानी में तिल भिगोकर आप उसका उबटन भी पहले लगा सकते हैं। तो इससे जो है आपको किसी प्रकार की जो बुरी नज़र होती है वो नहीं लगेगी या होगी तो दूर हो जाएगी। तो आप ये दोनों उपाय ज़रूर करें मकर संक्रांति के दिन। इसके बाद आता है कि अगर आपके जीवन में अगर किसी तरह की कोई कर्ज है, यानी पैसों की तंगी ही आपने कर्ज ले रखा है, तो उसके लिए आप मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव को अर्घ अर्पित करें। नहीं भी तब भी आपको सूर्य देव को अर्घ तो मकर संक्रांति के दिन करना ही करना है। इस दौरान लोटे में कुछ काले तिल और यानी के साथ में आप कुमकुम, ये सारी चीज़ें जितनी भी होती है पूजा में सारी चीज़ डाल ले और उनको अर्घ दे। साथ ही एक मुट्ठी तिल को कपड़े में बांध ले और किसी पीपल के पेड़ की जड़ की मिट्टी खोदकर उसी मिट्टी में नीचे दबा दें। तो इससे क्या है, आपको कर्ज जो यानी आपका कर्ज है वो धीरे बहुत ही जल्दी जल्दी उससे आप पूरा कर सकेंगे, तो आपको कर्ज मुक्ति से छुटकारा मिल जाएगा। तो ये उपाय आप उस दिन ज़रूर करें। इसके साथ ही आपको यानी धन संबंधी कोई परेशानी है तो आप चाहते हैं धन का आगमन हो यानी भंडार भरा रहे, तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मकर संक्रांति की संध्या काल में लाल कपड़े में थोड़ा तिल लेकर उसकी पोटली बना ले और ये पोटली सूर्यदेव को अर्पित करें। अब इस पोटली को तिजोरी में रख दें। इससे आपके खर्च कम होंगे और धन की जो कमी है वो दूर होगी, यानी धन में वृद्धि होगी। तो इस दिन सूर्यदेव का बहुत ही महत्व होता है, यानी जब मकर राशि में सूर्य प्रवेश करते हैं तब ये मकर संक्रांति होती। तो सूर्यदेव की उपासना, पूजा, ये सारी चीज़ बहुत ही महत्व होती है। तो इस दिन आपको सूर्यदेव को सारी चीज़ें समर्पित अर्पित जरूर करनी है। इसके बाद हम अब अगला उपाय जान लेते हैं।
अगर आप कोई अपनी मनोकामना को पूरी करना चाहते हैं, यानी आपकी कोई मनोकामना है जो पूर्ण नहीं हो रही, तो आप मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, ऐसे में आप आज के दिन मनोकामना पूर्ति के लिए पवित्र नदी में स्नान करने की परंपरा होती है। तो इस दिन आप पवित्र नदी में स्नान कर लाल चंदन, लाल फूल, अक्षत, गुड़, तिल से उन्हें अर्घ जरूर अर्पित करें, तो निश्चय ही आप पर सूर्यदेव की कृपा प्राप्त होगी और आपकी जो मनोकामनाएं हैं वो पूर्ण हो जाएंगी। तो आपको अगर मंत्र आते हैं तो वो भी कीजिए, परिक्रमा कीजिए, प्रणाम कीजिए, आप अपनी मनोकामनाएं उनसे ज़रूर कहिए ताकि आप पर उनका आशीर्वाद बना रहे। अब हम जान लेते हैं उस दिन के उपाय और नियम कि आपको मकर संक्रांति के दिन क्या-क्या करना है। मकर धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गाय में देवी देवताओं का वास होता है। मकर संक्रांति के दिन गाय को हरा चारा जरूर खिलाएं, इससे सौभाग्य में वृद्धि होती। हिंदू धर्म में गाय का देवी रूप में गाय को पूजा जाता है, बहुत ही अधिक महत्व होता है, सारी देवी देवताओं का वास माना जाता है। तो आप गाय की तो जरूर उस दिन उनको चारा जरूर खिलाएं। मकर संक्रांति के दिन आप काले तिल डालकर स्नान करने से पुण्य मिलता है। तो आप काले तिल डालकर मकर संक्रांति के दिन स्नान गंगा जल मिलाकर आप अपने घर में स्नान जरूर करें। और रोग मुक्ति के लिए आप एक मुट्ठी तिल लेकर अपने ऊपर से सात बार वार कर उत्तर दिशा में फेंक दे बिना देखे वहाँ पर। इसके साथ ही तीसरा है, मकर संक्रांति के दिन घी में सफ़ेद तिल मिलाकर हवन करें। इस उपाय से घर में सदैव लक्ष्मी जी का वास होता है। तो आप घी और सफ़ेद तिल का मिलाकर आप मकर संक्रांति के दिन हवन करें, जिससे आपको माँ लक्ष्मी की जो है वो कृपा प्राप्त हो सके। इसके बाद आता है कि मकर संक्रांति पर काले तिल, सफ़ेद तिल और गुड़ का दान करने से दरिद्रता दूर होती है। या फिर मकर संक्रांति के दिन तिल और गुड़ का सेवन करना ही बहुत अच्छा होता है, इससे आपके शरीर को ऊर्जा बहुत मिलती है। तो दान आप अपनी क्षमता अनुसार चाहे जो इस चीज़ का दान कर पाएँ उस चीज़ का दान जरूर करें, जैसे कि गर्म कपड़े, खाने की चीज़, जो भी हो सके। कुछ नहीं कर सकते तो आस पास अपने ज़रूरतमंद को आप खाने की चीज़ ज़रूर दें, या फिर बनाया हुआ या फिर कच्चा जैसा दे सकते हैं आप उन्हें ज़रूर दें। अन्न का जो दान होता है वो महादान होता है, तो आप और कुछ ना कर पाएँ तो अन्न का दान जरूर करें। दान करना बहुत ही पुण्य का काम होता है। तो मकर संक्रांति पर पितरों का तर्पण करें, इससे घर में सुख समृद्धि आती है और वंश की भी वृद्धि होती है। तो आप उस दिन तर्पण जरूर करें अपने पितरों के लिए मकर संक्रांति के दिन। मकर संक्रांति पर चावल, दाल, सब्जी, गुड़ और घी से बनी खिचड़ी का महत्व होता है। इस खिचड़ी का सेवन और दान करने से सभी नवग्रह प्रसन्न होते हैं। तो काफ़ी जगह पे तो ये बहुत ही निश्चित है कि वहाँ पर खिचड़ी बनाई भी जाती है।
और लोगों को खिलाई जाती है और खिचड़ी दान करी जाती है। स्नान के बाद खिचड़ी मिलाने की भी परंपरा होती है। तो उस दिन खिचड़ी खाना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, जो कि उड़द की दाल बनती है, जिससे शनि देव प्रसन्न होते हैं, जो कि सूर्य से जुड़ा हुआ होता है। तो उस दिन आप खिचड़ी का सेवन जरूर करें, दान जरूर करें, साथ में ज़रूरतमंद को खिचड़ी आप जरूर खिलाएं, तो ये बहुत ही लाभदायक होता है। इसके साथ ही मकर संक्रांति के दिन वांछित फल पाने के लिए आप ओम ह्रीं क्रीम सूर्य सहस्त्र किरणाय मनोवांछित फल देहिम देहिम स्वाहा मंत्र का जाप करें। यानी जो सूर्य का मंत्र है तो मनोकामना पूर्ति के लिए आप इस मंत्र का जाप आप मकर संक्रांति के दिन कर सकते हैं। मकर संक्रांति के दिन झाड़ू खरीदने से देवी लक्ष्मी माँ प्रसन्न होती है। तो ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिस दिन आप मकर संक्रांति के दिन खरीदना बहुत ही शुभ माना गया है। इसके साथ ही मकर संक्रांति के दिन नया काम प्रारंभ करें। इस दिन निवेश, व्यवसाय और नया कार्य शुरू करने से प्रगति होती है। जैसे कि आप देखेंगे अभी खरमास जो है वो समाप्त हो जाएगा और यहाँ पर जितने भी मंगल कार्य हैं वो शुरू हो जाएंगे। तो मकर संक्रांति के बाद ही मंगल कार्य शुरू होते हैं, तो उस दिन से आप कोई भी नया कार्य प्रारंभ होते हैं जो कि बहुत ही शुभ माना जाता है। ये कुछ उपाय हैं जो आप मकर संक्रांति के दिन कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने आपको तिल से जुड़े पांच ऐसे महा उपाय बताए हैं जो कि आप आसानी से आप कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं किसी और इसी तरह के और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.